उनके अनुसार लगभग दो बिलियन लोगों के स्थाई दांत खराब हो गए हैं। दन्ट चिकित्सा देखभाल की लागत को देखते हुए यह कोई आश्चर्य की बात नहीं है, कि इस ब्रश के रचनाकारों ने लगभग 12,000 डॉलर जुटाए हैं। रोक्था महत्वपूर्ण है और पोलो ब्रश यात्रा और दे हेक्टिक सिटी लाइफ सही है। आकार और इसमें 50 ब्रश तक रीफिल करने योग्य एक अंतरनिर्मित तूथ पेस्ट जलाशए है। आप प्लासिक ब्रिसल विकलपों में से चुन सकते हैं। दुपोंट काइनेक्स सामगरी से बने नरम मध्यम और कठोर जो प्रतिसपर्धियों की तुल्ना में दोगुने लंबे समय तक चलता है। ब्रश सहित एक सेट, दो अतिरिक ब्रश हेड और दो इतालवी पुदीना पेस्ट से भरे ब्लॉक पाँच सो रुपए में उपलब्ध है। और द्योगिक क्रांटी के दौरान अंग्रेजी उद्योग पतियों ने अपनी शर्ट के कॉलर पर ध्यान क्यों केंद्रित किया। यह सहायत वस्तु समाधान प्रदान करके खरीदारों को आकर्शित करती है। मैडमेट का उपयोग करके टीम अनियंद्रित कॉलर इसे स्थापित करना बहुत आसान है। और 60 डॉलर में आपको विदेशी जर्मन सर्जिकल स्टील से बने विभिन्न आकारों में धारकों के तीन जोड़े के साथ एक सेट मिलता है। रोजमर्रा के उपयोग के लिए सबसे छोटा और सबसे टिकाव पेन आप डिजाइन को पहचान सकते हैं। क्योंकि यह स्लगहाउस द्वारा एक प्रोजेक्ट है। वहीं द्रिशे जिसने फ्लैशलाइट की तरह चुम्बक के साथ कॉम्पैक्ट फ्लैशलाइट बनाया है। यह पेन भी एक चुम्बक से सुसर्जित है और इसे घटा कर एक सौ साथ बाई साथ कर दिया गया है। आकार में मिलिमीटर इसलिए यह पॉम्पैक्ट है फिर भी लिखने में आराम दायक है। यह लिखने के अलावा बहुमुखी भी है। आप इसका उप्योग पत्र और पार्सल खोलने के लिए कर सकते हैं और इसे बैग या बैक पैक पर पहना जा सकता है। कीमत दो पेन के लिए दो हजार रुपए है। एक जापानी कंपणी ने एक चतुर कैरबिनर विक्सित किया है। और उन्होंने इसके लिए एक पेटेंट आवेदन भी दायर किया है। यह सरल लग सकता है लेकिन इसे अत्यधिक बहुमुखी और पैदल यात्रियों, मचवारों और खाने पीने वाले बिल्दरों के लिए उप्युक्त बनाया गया है। जिससे उन्हें अपने आवेशक उपकरण या गैजेट हाथ में मिल सकें। लाइन एक्स्टेंशन लाइट 85 सेंटीमीटर है और कैर्बिनर 3.4 किलोग्राम तक के भार का समर्थन कर सकता है। कुंडी 360 दिगरी घूंगती है जो इसे और भी सुविधाजंट बनाती है आप और क्या मान सकते हैं। इसमें एक चुम्बकिय लॉक भी है और यहाँ 2500 रुपए की मामूली कीमत पर आता है। विकिपीडिया के सम्तुलिय स्टार वार्स में अब लगभग 180.000 पेज है। इसमें जेडी और बाउंटी हंटर्स दोनों के बीच लोक प्रिय इन गैजेट्स को समर्पित एक पेज भी है। इनमें एक अनोखा योगिक होता है जो हवा के संपर्प में आने पर कठोर हो जाता है और 200 मीटर की रेंज प्रदान करता है। हालांकि हमारी तकनीक ऐसी नहीं है। अभी भी उस तर पर काफी है। इसलिए हमें अपने बेल्ट पर लटकाने के लिए कुछ और अधिक विनम्र होना होगा। जैसे कि ये क्रॉस वो वे लगभग 2 ग्राम वजन वाले कई तीरों और 4 मिलिमीटर स्टील की गेंदों के लिए डिजाइन किये गए हैं। जो आश्चर्य जनक हमलों और आपके लिए एक सामरिक लाब की अनुमती देते हैं। सोना गुणा 12 सेंटीमीटर मापने वाले बल के किनारे को आसानी से जेडी या सित पंक्ती के नीचे छुपाया जा सकता है। प्रसिद आर्थिक पत्रिका फोप्स ने स्पिनर्स की प्रशंसा करते हुए कहां कि यहां ऑफिस के लिए जरूरी खिलोने हैं। जबकि वायर्ड ने तो और भी आगे कहां कि यहां नया रूबिक क्यूब है। इस चलन का लाब उठाते हुए उद्यम्यों ने कि कस्टार्टर जैसे प्लाटफार्मों पर विभिन्न फिजेट खिलोनों की बाढ़ ला दी है। यहां विशेश खिलोना अपनी अनूठी विशेशताओं के कारण 100 डॉलर में बिखता है। यहां दुनिया का पहला टाइटेनियम स्क्रूड्राइवर फिजेट स्लाइडर है जो रिवॉल्वर सिलेंडर से प्रेरित है। यह 6 बिट्स रख सकता है और इसे अतिरिक्ट सुंदर्ता के लिए एरो स्पेस उद्योग में उप्योग किये जाने वाले जी आर 5 टाइटेनियम से तैयार किया गया है। एक चमले का केस उपलब्ध है जो आपको इसे अपने बेल्ट या बैट पर क्लिप करने की अनुमती देता है।